अगर आपके sbi bank account से किसी भी तरह से पैसे कट रहे हैं या किसी प्रकार से कट गए हैं तो क्या करें, क्योंकि समय पर ध्यान न देने पर यह आपके लिए एक बहुत बड़ी समस्या हो सकती है और आपका नुकसान हो सकता है। जानकारी के लिए बता दें, हम आपको बैंक की कुछ गलतियों या कुछ तकनीक समस्याओं से भी आपके अकाउंट से कभी भी और कितने भी पैसे कट सकते हैं। इसके अलावा बढ़ रहे स्कैम्स और फ्रॉड के साथ थोड़ा थोड़ा करके पूरा का पूरा sbi bank खाता ही खाली होने की संभावना हो सकती है। आज के समय में हम सभी का एक Bank Account होता है और हमारा जो भी पैसा होता है हम उसे अपने बैंक में जमा कर देते हैं। कभी कभी क्या होता है, जो भी हमारे बैंक खाते में पैसे होते हैं उसमें से धीरे धीरे पैसे कटते रहते हैं, जिससे हमारे sbi bank account में जमा पैसे कम होते चले जाते हैं। कभी कभी अचानक से बहुत ज़्यादा पैसे भी कट जाते हैं। खाते से पैसे कटे और एसएमएस आया कि आपके खाते से इतने पैसे कट गए, मन उदास हो गया, सोच में पड़ गए, कोई लेन देन नहीं किया फिर भी ये पैसे खाते से क्यों कटे और अब क्या करें। या फिर आप कोई भी ऑनलाइन लेन देन करते और आपके पैसे कट जाते हैं और लेन देन नहीं हो पाता है, आपके अकाउंट से किसी भी तरीके से पैसे कट रहे हैं या कट गए हैं, तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखें तभी आप अच्छे से समझ पाएंगे। तो चलिए बात कर लेते हैं कि हमारे sbi bank account से किन किन तरीकों से पैसे कटते हैं और क्यों कटते हैं। पहले बात करेंगे जब भी हमारे अकाउंट से 10, 20, 50, 100, 500 करके महीने में या साल में पैसे कट रहे हैं तो हो सकता है आपके अकाउंट में कोई सर्विस ईएमआई एसआईपी एक्टिवेट हो। कभी कभी बार ऐसा भी होता है कि हमारे अकाउंट से 500, 1000 या उससे ज़्यादा पैसे कट जाते हैं। ऐसे में हो सकता है आपके साथ कोई फ्रॉड हुआ हो और कभी कभी बैंक की कुछ तकनीकी दिक्कतों की वजह से भी आपके अकाउंट से पैसे कट सकते हैं। किसी भी तरह से आपके पैसे कट गए हैं तो आपको sbi bank के इस नंबर एक आठ शून्य शून्य एक दो तीन चार से बात करना है। वह आपको बता देंगे कि आपके पैसे क्यों कटे हैं। आप उनसे पूरी जानकारी ले। समाधान ना हो तो आपको दो से तीन दिन के अंदर बैंक विजिट करने की आवश्यकता है। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब कर लें।